हेलो ऑल, सबका स्वागत है अपना चैनल पे। तो ESIC की तरफ से आपको पता है एसएसओ का नोटिफिकेशन आया है, ठीक है। तो इस साल का जो एग्जाम है 2022 का कैसा होने वाला है, लास्ट टाइम का पेपर कैसा था, कट ऑफ क्या था लास्ट टाइम का, इस साल का जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है, और सभी चीज़ों के बारे में मैं जानकारी देने वाला हूँ आपको, ठीक है। ये फर्स्ट वीडियो होगा आपके ESIC प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट आपका रेडी है, तो ये फर्स्ट वीडियो है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे बड़ा जो चेंज है, ओके, जो ESIC ने किया है और मैं कहूँ IBPS ने किया है, तो जो लास्ट रिक्रूटमेंट था वो हुआ है 2018 को, ओके, और अब जो रिक्रूटमेंट होने वाला है 2022 को, तो लास्ट रिक्रूटमेंट जो था आपका उसमें सेक्शनल कट ऑफ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट है ये, ओके। तो डेफिनेटली बहुत सारे कैंडिडेट इधर ही बाहर हो गए, क्योंकि एक सेक्शन में अगर कम मार्क्स आ गए आपके तो खत्म, ठीक है। तो प्री में भी था एंड मेंस में भी था लास्ट टाइम, लेकिन इस साल जो है सेक्शनल कट ऑफ को खत्म कर दिया है और सिर्फ आपका टोटल कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। और definitely basic qualifying cut off रहेगा ही, जैसे रहता है हमेशा, यूआर के लिए 45%, ओबीसी के लिए 40%, ठीक है। ये बेसिक क्वालिफाई है, ऑब्वियसली इसका अपने को मतलब नहीं है, क्योंकि अपने को आना है मेरिट में, ठीक है। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो मेरिट में आना पड़ेगा, और जो मेरिट का कट ऑफ है वो क्या है, उसमें अपना इंटरेस्ट होना चाहिए, करेक्ट। तो ये जो है बड़ा चेंज है जो आपको नोट करना है ESIC की तरफ से। इस साल के रिक्रूटमेंट के लिए लगभग 4 साल का गैप हो चुका है। अभी अभी आपका प्री होने वाला है जिसके टोटल मार्क्स है आपके 100, ठीक है। फिर प्री में से वन एस टू टेन के रेशो में वो सिलेक्ट करेंगे कैंडिडेट्स को, मतलब एक सेट के लिए टोटल 10 कैंडिडेट को वो सिलेक्ट करेंगे, किसके लिए, मेंस के लिए, ठीक है। तो लास्ट टाइम का कट ऑफ जो है वो क्या था, यूआर के लिए, ओबीसी के लिए, एससी, एसटी, बाद में जो पीडब्ल्यूडी है, आई एच I, L D और अदर। ऑब्वियसली लास्ट टाइम 2018 में आपको पता ही है ईडब्ल्यूएस नहीं था, ईडब्ल्यूएस अभी आया है, ओके। तो ये डेफिनेटली ईडब्ल्यूएस वाले भी आप यूआर और ओबीसी के अंदर, मतलब मिडल में ऑब्वियसली ये कर सकते हो एक्सपेक्ट, बट ऑब्वियसली मैं आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताने वाला हूँ। तो ये लास्ट ईयर का कट ऑफ है, ठीक है, प्रीवियस ईयर कट ऑफ। तो यूआर के लिए जो कट ऑफ था मेरिट का वो 71 पे क्लोज हुआ है मेरिट, मतलब आउट ऑफ 100 आपके टोटल 70 मार्क, 1 मार्क आपको चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है ओबीसी के लिए 66.25 मार्क्स पे क्लोज हुआ है मेरिट लिस्ट, तो डेफिनेटली अगर ईडब्ल्यूएस होता तो इसके बीच में ही किधर होता, ओके। एससी के लिए भी 62 और एसटी के लिए 57.5 पे क्लोज हुआ था मेरिट, ओके। पीडब्ल्यूडी वीआई के लिए 59.5, पीडब्ल्यूडी एचआई के लिए लगभग 30 मार्क्स, पीडब्ल्यूडी एलडी के लिए 56 और पीडब्ल्यूडी अदर के लिए 30 मार्क्स, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो कट ऑफ था लास्ट ईयर था। अभी सबसे इंपॉर्टेंट है जो इस साल 2022 का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है, राइट। डेफिनेटली इस बार जो है आपका कंपटीशन हाई है, ओके। ऑलरेडी ESIC UDC का प्रिपरेशन पब्लिक कर रही है, मार्च में उसका एग्जाम है, तो और ऑलरेडी प्रिपरेशन उनका हो चुका है यूडीसी का एग्जाम देने के बाद वो सब अप्लाई करेंगे एसएसओ को, ठीक है। तो इस बार डेफिनेटली कट ऑफ हाई जाने वाला है। और ESIC का जो प्री का पेपर है वो लेवल कैसा होता है उसका, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लेवल आपका अगर मैं आईबीपीएस के सभी पेपर से कंपेयर करूँ तो मतलब बेसिक ही होता है, ओके। मैं बोल रहा हूँ आईबीपीएस के सभी पेपर से, मतलब आईबीपीएस का सबसे जो लोअर लेवल है जैसे क्लर्क, तो क्लर्क का जो प्री लेवल है, ओके, उस तरीके से होगा, मतलब इजी रहता है आईबीपीएस का पेपर, इतना ये टफ नहीं रहता ESIC के लिए खासकर, ओके। सेम यूडीसी का भी वैसा ही था और एसएसओ का भी सेम होने वाला है, ठीक है। तो डेफिनेटली आपका जो कट ऑफ है इस बार तो आप एक्सपेक्ट करो कि ओपन के लिए समवेयर 85 टू 90, ओके। बाद में ओबीसी के लिए भी आपका 70 टू 75, ईडब्ल्यूएस खासकर आपके लिए भी लगभग आप पकड़ लो 75 टू 80। तो इतना आपको टारगेट करना ही है एससी एसटी के लिए भी, एससी और एसटी, क्योंकि वैकेंसीज कम है। लास्ट टाइम वैकेंसीज भी 294 थी, सोचो 294 वैकेंसीज के लिए 71 कट ऑफ है, इस बार सिर्फ 93 वैकेंसीज है, तो वैकेंसी ड्रॉप हुई है चार सालों में, ठीक है। तो डेफिनेटली कट ऑफ हाई जाने वाला है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, ओके। एससी के लिए भी आप पकड़ लो अबाउ 70, एसटी के लिए भी अबाउ 65 आप पकड़ लो, तो डेफिनेटली इतना कट ऑफ तो आपका रहने वाला है। तो टारगेट जो है सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका टारगेट है वो आपको पकड़ना है 90 प्लस मार्क्स का, ओके। और पॉसिबल है डेफिनेटली, कैसे पॉसिबल है, कैसे कर सकते हो आप, क्या प्रैक्टिस करना है क्या नहीं करना है, हम स्ट्रैटेजी वीडियो में सेपरेट डिस्कशन करने वाले हैं। आपका सेपरेट स्ट्रैटेजी वीडियो आएगा अभी, जो भी आपके सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं प्री में मेंस में, ठीक है, और डेफिनेटली उधर हम डिस्कस करेंगे। तो ये तो था आपका प्री का स्टोरी। बाद में आते हैं अभी हम मेंस पे, जो कि इंपॉर्टेंट है। तो डेफिनेटली मैंने आपको बोला था कि मेंस के लिए भी आपका सेक्शनल कट ऑफ था, लेकिन इस बार नहीं रहने वाला है, राइट। और मेंस में जिन्होंने क्वालिफाई किया है तो वन एस टू फाइव के रेशो में ये पब्लिक गए हैं आगे कंप्यूटर स्किल में, ठीक है। कंप्यूटर स्किल क्या है, क्या करना है क्या नहीं, अगेन इसका सेपरेट सेशन में आपको बताऊंगा क्या करना है क्या नहीं, तो डेफिनेटली आपको हेल्प होगा। तो वन एस टू फाइव मतलब रेशियो कम हुआ है अगर एक सीट के लिए सिर्फ पांच कैंडिडेट को उन्होंने बुलाया है, ठीक है। तो मेंस के लिए कट ऑफ क्या था वो देखते हैं, लास्ट ईयर का मतलब प्रीवियस ईयर कट ऑफ और इस बार का क्या हो सकता है एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आपको बताऊंगा। तो जो मेंस का कट ऑफ है, ओके, आउट ऑफ 200 आपका पेपर रहता है मेंस का, तो ओपन के लिए क्लोज हुआ है 149.80 मार्क्स को, मतलब लगभग 150 मार्क्स को क्लोज हुआ है। ओबीसी के लिए भी 138.55 मतलब 139 मार्क्स को क्लोज हुआ है। एसटी के लिए 125.50, एसटी के लिए 116.93, पीडब्ल्यूडी वीआई के लिए जो है 126 पे कट ऑफ क्लोज हुआ था। एचआई का भी 94, ठीक है, एलडी का 118, 118 और अदर के लिए 98 पे जो है आपका कट ऑफ क्लोज हुआ था लास्ट टाइम, ओके। और ये तो था आपका सेक्शनल कट ऑफ था उस टाइम, और वैकेंसीज भी ज़्यादा था तब ये कट ऑफ है। अभी इस साल जो है सेक्शनल कट ऑफ बिल्कुल नहीं है और वैकेंसी सिर्फ 93 है, तो क्या हो सकता है, तो डेफिनेटली आपका ओपन का कट ऑफ, ओके। तो सबसे पहले लेवल के बारे में बात करते हैं, लेवल क्या रहेगा मेंस का, तो प्री से थोड़ा ऊपर रहेगा, ओके। डेफिनेटली पीओ तक नहीं जाएगा ये लेवल, मतलब आई एस एस सी के लिए अपना ही पेपर अच्छा ही रहता है। जस्ट इसमें चैलेंज आपका क्या होगा, जनरल अवेयरनेस ऐड होने वाला है, बाकी इंग्लिश, क्वांट और रीजनिंग का लेवल थोड़ा बढ़ेगा, ओके। मतलब ऑब्वियसली पजल मतलब ज़्यादा वेरिएबल्स का आएंगे और एक्सेट्रा, हम बाकी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा ही अपने स्ट्रैटेजी वीडियो में। लेकिन लेवल जो है प्री से थोड़ा ज़्यादा रहेगा, लेकिन I B P S P O clerk mains से बहुत ही ज़्यादा कम रहेगा। तो ये आपको मतलब मतलब ही नहीं है देख के, ठीक है। तो डेफिनेटली मेंस के लिए कैसे प्रिपेयर करना है आगे मैं बताऊंगा आपको, जस्ट लेवल का आपको बता दिया मैंने इस बार। और डेफिनेटली इस बार भी जो है पेपर आपका वैसा ही रहेगा क्योंकि ESIC के लिए वो चेंज नहीं होता, ठीक है। और डेफिनेटली आपका यूडीसी का पेपर होने वाला है, तो उससे एक प्रॉपर आइडिया लग जाएगा कि ESIC ने अपना पैटर्न चेंज किया है कि नहीं, क्योंकि लास्ट टाइम यूडीसी का भी 18 में आया था वैकेंसी और इस बार भी 22 में आया है, वो देखते क्या होता है, ओके। तो यूआर के लिए कम से कम आप टारगेट करो 160 टू 165 मार्क्स, ओके, ताकि आपका कट ऑफ क्लियर हो। ओबीसी के लिए भी आप टारगेट करो 145 टू 150। देन ईडब्ल्यूएस जो है, तो लास्ट टाइम आपका वैकेंसी नहीं था लेकिन इस बार है, तो डेफिनेटली इस बार भी आप ट्राई कर सकते हो 155 टू 160 आउट ऑफ 200 बोल रहा हूँ मैं, राइट। एससी के लिए भी अबाउ 130 आपको टारगेट करना है। एसटी के लिए ऑब्वियसली 125 से अबाउ आपको टारगेट करना है। और जितने भी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं आपको भी अच्छा परफॉर्म करना है, तो मतलब 120 के अबाउ ही टारगेट रखो, ठीक है, तभी सिलेक्शन होगा, क्योंकि पीडब्ल्यूडी के लिए तो वैकेंसी सिर्फ 4 ही है इस बार और 93 टोटल वैकेंसीज है, ठीक है। तो ये आपका टारगेट होना चाहिए मेंस के लिए, और रेशियो भी आपको देख रहा है इधर कम होता जा रहा है, ठीक है। तो डेफिनेटली अगर मैं पूरा समराइज करूँ ESIC के प्रोसेस को, तो सबसे पहले आपका प्री होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट आपका होगा मेंस, बाद में आपका होने वाला है कंप्यूटर स्किल्स, ठीक है। इधर जो है रेशियो आपका वन एस टू टेन का है, इधर आपका रेशियो जो है वन एस टू फाइव का है। प्री सिर्फ आपको क्वालिफाइंग करना है और कंप्यूटर स्किल भी आपको सिर्फ और क्वालिफाई करना है, ठीक है। अब ऑब्वियसली इसका भी एक सेपरेट कट ऑफ लगेगा, लेकिन वो क्वालिफाई करना है, एक बेसिक कट ऑफ होगा, इसका भी एक बेसिक कट ऑफ भी बोला बताया मैंने जो भी था आपका। लेकिन जो मेरिट है आपका वो इधर बनने वाला है, ठीक है। तो जो मेन्स है ऑब्वियसली इसको अच्छे से प्रिपेयर करना है, क्योंकि ये मेरिट का सवाल है और मेरिट में आओगे तभी आपका सिलेक्शन होगा, नहीं तो नहीं होने वाला है, क्योंकि ये जो है आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होने वाला है, ठीक है। और अभी जो है नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको कि पूरा प्रोसेस में कितना टाइम लगेगा और क्या-क्या चीज़ें होने वाली है। तो इस वीडियो के लिए कुछ भी आपका क्वेरी है, कुछ भी डाउट है, नीचे कमेंट कर सकते हो, वीडियो को लाइक करो और कंपलसरी अपना टेलीग्राम ग्रुप है, 5000 लोग उधर है ऑलरेडी, तो आप भी उधर ज्वाइन हो जाओ अगर आप S S O, U D C, M T S, steno किसी के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो तो। Okay, all the best.